अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आप सबके? Welcome back to my channel Ayesha khan. आज मैं आप लोगों के लिए matka biryani की रेसिपी लेके आई हूँ, बहुत ज़बरदस्ती। तो चलिए वीडियो की तरफ। आधी गड्डी धनिया पुदीना ले लिया था, एक पाव मैंने हरी मिर्च ले ली थी। इन दोनों को मैं चॉपर में डाल के चॉप कर लिया था, मैं मैं दिखाऊंगी आपको आगे जाके। आधा किलो मैंने चिकन ली थी, जर्दे के रंग में डाल के मिला के उसको बॉयल कर ली थी। जायफल जावित्री का पाउडर ले लिया था मैंने, तेज़ पत्ते हैं ये पाँच छः मैंने जय पाँच छः मैंने बादियान के फूल ले लिए थे। गरम मसाला एक चम्मच ले लिया था, आलू बुखारा ले लिए थे मैंने, आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच धनिया पाउडर, कुकिंग ऑयल ले लिया था। तो उसमें नमक लिया है मैंने, कुटी हुई मिर्च ली है, पिसा हुआ गरम मसाला लिया है। ये मैंने जो है चार हरी मिर्चें जो है काट के रख ली और लेमन टायर लिए हैं, गोल गोल से मैंने इसको शेप में काट लिए थे। ये आप देख सकते हैं हरी मिर्च और धनिया पुदीना मैंने क्रश कर लिया था। और एक किलो टमाटर प्यूरी हमें चाहिए और चार चम्मच अदरक लहसुन के चाहिए। ये एक किलो चावल मैंने भिगो के रख लिए हैं, सेला चावल है, सेला चावल की ही बनाइएगा आप लोग बिरयानी। आधा किलो दही ले लिया है, दही में मैं जर्दे का रंग डालूँगी, इसको मैं फेंटूँगी। अगर आप लोगों को जर्दे का रंग कम लगे तो आप मज़ीद डाल सकते हैं और जर्दे का रंग। ये देखें इस तरह से मैंने इसको करके रख लिया है दही को। अब मैंने पतीली में एक प्याला ऑयल डाला है, कुकिंग ऑयल। उसमें अदरक लहसुन मैंने डाल दिए हैं चार चम्मच। इसको मैं हिलाऊंगी चम्मच से। ये देखिए अदरक लहसुन हो चुका है। अब मैं इसमें जो धनिया पुदीना हरी मिर्च का जो था चॉप किया हुआ था वो डाल दिया है इसमें। इसको अच्छी तरह से मैं भूनूंगी इसमें। दस मिनट मैंने इसको भूना है अच्छी तरह से। दस मिनट भूनने के बाद अब मैं इसमें टमाटर जो प्यूरी एक किलो थी वो उसमें मैं शामिल करूँगी। ये मैं आप लोगों को चार आ, पाँच सॉरी हांडियों की बता रही हूँ। पाँच आप हांडियाँ इसमें तैयार कर सकते हैं। इसको मैं चम्मच से हिला लूँगी। इसको मैं टमाटर प्यूरी जो है जब डाल के मैं इसको आधा घंटा पकाऊंगी ढक के। तो ये देखें इसमें हो गया है अच्छी तरह से। दस मिनट के बाद मैं आपको दिखा रही हूँ, इसमें मैंने हल्दी ऐड की है। दस मिनट बाद हमें हल्दी ऐड करनी है, धनिया ऐड करना है पिसा हुआ। दोबारा मैं इसमें चम्मच चलाऊँगी।
पूरा आधा घंटा इसको हमें पकाना है प्यूरी को। ये देखें अच्छी तरह से अब ये पक चुकी है। थोड़ा सा मैं इसको और पका लूँगी। आप लोग देख सकते हैं कि अच्छी तरह से पक चुकी है। कुकिंग ऑयल भी ऊपर आ चुका है इसमें। बस आधा घंटा ही पकाना है हमें इसे टमाटर प्यूरी को, बाकी वो उसमें हो जाएगी। देखें अब मैं इसको किस तरह से भरना है, किस तरह से बनाना है, तो ढाई चम्मच में मैं इसमें ये डालूँगी टमाटर प्यूरी। मैं सारे इसमें मसाले ऐड करूँगी हस्ब ज़रूरत। आप जितनी तेज़ मिर्ची खा सकते हैं तो उसमें आप डालें। गरम मसाला मैंने डाल दिया है, हस्ब ज़रूरत नमक डाल दिया है, कुटी हुई मिर्च डाल दी है मैंने, जितनी आपको मिर्ची पसंद हो। आलू बुखारे दो डाल दिए हैं, जायफल जावित्री पाउडर डाल दिया मैंने। अब मैं इसमें चिकन की बोटियाँ डालूँगी तीन, और ऊपर से ये मैंने दही डाल दिया है एक चम्मच भर के। बॉयल हुए हुए डेढ़ प्याला हमने इसमें चावल डालना है, उसको ऊपर तक भरना है हमें। आपको ज़रूरी ज़रूरी नहीं कि मैं जितनी बताई इतनी ही आप लोग टमाटर प्यूरी डालें, अपनी मर्ज़ी से भी आप डाल सकते हैं, कुछ ज़्यादा डालें तो मसला नहीं है, इशू नहीं है इसमें। तो मैं इसमें टमाटर जो है काट के गोल शेप में लगा दिया है, लेमन टायर लगा दिया है, हरी मिर्च ऊपर से लगा दी है। अब इसमें धनिया पुदीना जो है ऊपर से डाल दूँगी, गार्निश कर दूँगी। बॉयल चावल हमें डेढ़ कप डालना है। ऊपर से मैंने कुकिंग ऑयल डाल दिया इसमें से। इसको अब मैं फॉयलर से ढकूँगी, एल्युमिनियम फॉयलर से। इसी तरह मैंने सारी बना ली थी और एक मैंने बड़ी भी अलग से तैयार की थी, तो भी मैं आपको वीडियो में दिखाऊंगी, तो आप लोग देख सकते हैं मैंने बड़ी भी बनाई है। ज़रूर इसको ट्राई करिएगा। तो मैं इसको कोयले पे रखूँगी, बीस मिनट तक हमें कोयले पे रखना है। इसको आप कोयले पे ही पका सकते हैं, धुनी दे सकते हैं इस। तो ये आप लोग देख सकते हैं कि कितना धुआं है इसमें। अच्छे से ये बिरयानी तैयार हो चुकी है। मैं इसको तसले में निकाल लिया, तसले के नीचे कपड़ा रखना है। आप लोग देख सकते हैं इसको कि कितनी ज़बरदस्त बिरयानी, matka biryani तैयार है। तो इसको ज़रूर ट्राई किएगा, कमेंट करके बताइएगा ये वीडियो कैसी लगी। Please do like and subscribe my channel Ayesha khan. अल्लाह हाफ़िज़।